कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है Prime TV पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं Prime Debate. मैं हूं नितिन कुमार। उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव है और चुनाव के दौरान आपने देखा होगा कि कहीं का भी चुनाव होता है, किसी भी राज्य का, किसी भी प्रदेश का या देश का, तो चुनाव के पहले, वोटिंग के पहले, वोटिंग के बाद और नतीजों से पहले जो ओपिनियन पोल होते हैं, जो एग्जिट पोल होते हैं, जो चुनावी सर्वे होते हैं, उनसे माहौल बनाने, बिगाड़ने की कोशिशें बीते दशक से चल रही हैं। पहले ये पॉलिटिकल सर्वे बहुत ही अहम माने जाते थे। कहा जाता था कि ये जो पॉलिटिकल सर्वे है, इस पॉलिटिकल सर्वे के अनुसार ही, इस पॉलिटिकल सर्वे के आधार पर ही सरकारें बनती हैं, समीकरण बनता है और उसके बाद ही जो नतीजे हैं वो नतीजे भी उसी से ही जुड़े, उसी से ही मिले हुए आते थे। लेकिन बीते 10 सालों में अगर देखा जाए या कुछ समय से देखा जाए, कुछ सालों से देखा जाए, कुछ बीते चुनाव पर नजर डाली जाए, तो ये जो चुनावी सर्वे है, ये जो पॉलिटिकल सर्वे है, ये किसी और राह पर जाते हुए दिखाई दिए हैं। बीते कुछ चुनावों की बात करें तो पॉलिटिकल सर्वों ने कुछ और कहा है, नतीजे कुछ और आए हैं। पॉलिटिकल सर्वे किसी और की सरकार बनाते हुए दिखाई देते हैं और नतीजे जो होते हैं वो किसी और की सरकार बना देते हैं। ये बीते कुछ समय से लगातार चल रहे हैं। लेकिन इस पॉलिटिकल सर्वे के बारे में जानना, ये चुनावी सर्वे के बारे में जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो जनता है उसमें बहुत से ऐसे अधिकांश लोग हैं जो इस पॉलिटिकल सर्वे को बिल्कुल सही मानते हैं और एक बड़ा हिस्सा वो भी है जो ये कहता है कि भैया ये सर्वे और वे कुछ नहीं है, नतीजा तो नतीजे वाले दिन ही का ही पता चलेगा, क्योंकि जनता जब वोट करती है तो सारे सर्वे जो होते हैं वो ध्वस्त हो जाते हैं। और ये हुआ भी है, ये प्रूफ भी हुआ है। इसी तरह से जो उत्तर प्रदेश का चुनाव है, इस चुनाव को देखते हुए भी लगातार जो पॉलिटिकल सर्वे है वो दिखाए जा रहे हैं। पॉलिटिकल सर्वे होने के बाद जो नतीजे हैं उनका एक अनुमान भी सामने पेश किया जा रहा है और उस अनुमान के पेश होने के बाद किसी खेमे में बहुत खुशी है और किसी खेमे में खलबला, जो होता है कि हेजिटेशन आ गया है, खलबली मच जाना, ऐसा हो रहा है।
उत्तर प्रदेश में भी जो अभी मौजूदा चुनावी सर्वे दिखाए जा रहे हैं उसमें मौजूदा सरकार को रिपीट करते हुए दिखाई दे रहा नतीजा जो विपक्षी दल हैं उनके लिए समस्याएं पैदा कर रहा था। और इसी को देखते हुए समाजवादी पार्टी की तरफ से चुनाव आयोग को एक पत्र लिखा गया और कहा गया कि इलेक्शन से पहले इस चुनावी सर्वे पर रोक लगा देनी चाहिए, क्योंकि ये एक राजनीतिक दल को, एक पॉलिटिकल पार्टी को ही रिप्रेजेंट कर रहा है। और ये सिर्फ समाजवादी पार्टी का नहीं, ये बीएसपी का भी यही हाल है। बहुजन समाज पार्टी ने भी इस पर विरोध जताया है। मायावती ने प्रेस ब्रीफिंग करके बात कही है कि ये जो पॉलिटिकल सर्वे दिखाए जा रहे हैं ये बिल्कुल बेबुनियाद है। तो पॉलिटिकल सर्वे को लेकर के अब घमासान जो है वो शुरू हो गया है। दूसरी अहम चीज ये है कि आखिर ये पॉलिटिकल सर्वे होता कैसे है, कैसे इसका नतीजा निकाला जाता है, किस आधार पर जनता के सामने आंकड़ों को पेश किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि इन सबका एक साइंटिफिक रूल होता है और उस रूल के आधार पर आपके क्षेत्र की, आपकी विधानसभा की, आपके बीच में सर्वे करने के बाद नतीजे देखे जाते हैं कि बीते 5 साल में कितना काम हुआ, या 5 साल के पहले अगर दूसरी कोई सरकार थी तो उसने क्या काम किया, मौजूदा समीकरण उस सीट पर क्या कह रहे हैं, जो प्रत्याशी चुने जा रहे हैं या जो प्रत्याशी मौजूदा उस सीट पर काम कर रहे हैं उनका गणित कितना बेहतर है, उस सीट पर कितना उन्होंने काम किया है। इन सबके आधार पर, इन सबको पिरोने के बाद जो नतीजा होता है वो नतीजा निकाला जाता है और उसी को हम और आप पॉलिटिकल सर्वे के नाम पर, नतीजों के नाम पर टीवी स्क्रीन पर चुनावी नतीजे के पहले देखते हैं। उसी को ये चुनावी सर्वे कहा जाता है। ये पहले बहुत ही सटीक हुआ करते थे, लेकिन जैसा कि अभी मैंने कहा और कुछ और राजनीतिज्ञ लोग कहते हैं कि बीते कुछ सालों से ये जो पॉलिटिकल सर्वे, ये जो चुनावी सर्वे होता आया है, इसमें काफी कुछ उलटफेर होता हुआ सही जो असली नतीजे हैं उसके जो मेल खाती हुई चीजें हैं वो नहीं हुई हैं। मतलब पॉलिटिकल सर्वे कुछ और कहे हैं, चुनावी सर्वे कुछ और कहते हैं, चुनाव से पहले नतीजे कुछ और कहते हैं और वोटों की गिनती के बाद जो नतीजे आते हैं वो उस पॉलिटिकल सर्वे से बिल्कुल अलग होते हैं। बिहार में भी आपने देखा होगा कि बिहार का जो चुनाव हो रहा था उस चुनाव में जो पॉलिटिकल सर्वे था, जो एग्जिट पोल थे, वो सरकार किसी और की बना दे रहे थे और जब नतीजा आया तो वो जो रास्ता था वो कहीं और चला गया और सरकार किसी और की बन गई। उसी तरह से उत्तर प्रदेश में भी आजकल चल रहा है। फिलहाल इस पॉलिटिकल सर्वे को लेकर के जो राजनीतिक लड़ाई है, बयानबाजियां हैं, चुनाव आयोग को पत्र लिखने की कवायदे हैं, वो लगभग शुरू हैं, चल रही हैं। राजनीतिक दलों की तरफ से शिकायतें की जा रही हैं। लेकिन सवाल यह है कि आखिर ये पॉलिटिकल सर्वे जो दिखाए जा रहे हैं इस समय, क्या वो सही है?
क्या उसी आधार पर इस बार उत्तर प्रदेश की जनता वोट करने वाली है और क्या उसी के आसपास नतीजा होने वाला है? इस पर आज हम चर्चा करेंगे। इस पर हम आज जानने की कोशिश करेंगे राजनीतिक दलों की तरफ से कि आखिर उन्हें ऑब्जेक्शन क्यों है, और यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो आंकड़ा पेश हो रहा है क्या वो आंकड़ा सही है, मौजूदा सत्ता दल की तरफ से उस आंकड़े पर वो कितनी सहमति जता रहे हैं। जो आंकड़े बता रहे हैं कि एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार रिपीट करेगी, तो बीजेपी का इस पर क्या कहना है, और विपक्षी दलों की तरफ से जो लगातार इस पूरे मुद्दे को लेकर चुनाव आयोग में शिकायत कर रहे हैं, लगातार बयानबाजियों का जो बाजार है वो गर्म कर रहे हैं, आखिर उन्हें इस चुनावी सर्वे से कितनी समस्याएं हो जाएंगी। और सबसे अहम चीज, क्या यह चुनावी सर्वे उत्तर प्रदेश का जो चुनाव है, इस चुनाव की तस्वीर बदल देगा, एंटी इनकम्बेंसी को बदल देगा, लोगों ने जो मन बनाया हुआ है वोट डालने का उस मन को बदल देगा? इन सब पर आज हम विचार करेंगे, चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये चुनावी सर्वे इस बार उत्तर प्रदेश के चुनाव में कितना कारगर सिद्ध होगा और दूसरी चीज राजनीतिक पार्टियों को इससे कितना घाटा और मुनाफा होगा। लेकिन इन सब के बीच में चुनाव आयोग को भी कहीं ना कहीं पूरी पैनी नजर रखनी जरूरी है, क्योंकि अगर विपक्षी दलों की तरफ से शिकायतें करी जा रही है तो एक बार चुनाव आयोग को जरूर इस पर विचार करना जरूरी है, नजर बनानी जरूरी है और देखना जरूरी है कि क्या जो विपक्षी दलों की तरफ से शिकायतें हो रही हैं वो सही है या फिर जो चुनावी सर्वे दिखाए जा रहे हैं वो बदस्तूर इसी तरह से दिखाए जाने चाहिए। कुछ बयान सुनिए और उसके बाद मैं मेहमानों को जोड़कर इस गंभीर मुद्दे पर डिबेट को आगे बढ़ाता हूं।
बंधुओं, कल मैंने यह भी सुना, टीवी में देखा, मैंने अखबारों में आज पढ़ा है, अखिलेश जी ने चिट्ठी लिखा है इलेक्शन कमीशन को। वो चाहते हैं कि हमारे जो मीडिया के बंधु बैठे वो ओपिनियन पोल ना दिखाए, ओपिनियन पोल ना करें। स्वाभाविक है, आज ओपिनियन पोल पे बरसे हैं। मैं आज लिख के दे रहा हूं, 10 मार्च को ईवीएम पे बरसे। आज ओपिनियन पोल खराब नजर आ रहे हैं, 10 मार्च को शाम तक बोलना शुरू कर देंगे ईवीएम खराब थे तभी हम हार गए। ना इनको जनता की ओपिनियन से मतलब है, ना इनको संस्थाओं के ईवीएम और कोर्ट से मतलब है, इनको केवल और केवल गुंडई से मतलब है और किसी विषय से मतलब नहीं।
भाजपा का वोट प्रतिशत पिछले बार के 40 से भी अधिक दिखाने का इनका प्री पोल सर्वे प्रायोजित ही नहीं, बल्कि लोगों को ये हवा हवाई, शरारतपूर्ण व भ्रमित करने वाला ही ज़्यादा लगता है। तो इस बारे में ये कहना अनुचित नहीं होगा।
और इस संदर्भ में सी वोटर्स के इस चुनाव के सर्वे पर हमारी पार्टी का ये मानना है कि इनका ये सर्वे वैसे ही गले के नीचे से नहीं उतर पा रहा है। जिस प्रकार से यहाँ सन 2007 के हुए विधानसभा आम चुनाव में बीएसपी के पक्ष में जबरदस्त माहौल होने के बावजूद भी हर प्री पोल सर्वे उस समय हर प्री पोल सर्वे पक्षपाती तौर पर बीएसपी की सरकार बनाने की बात कबूल कर लेने की बजाय केवल हमारी पार्टी को सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनकर उभरने की ही बात कर रहा था, जबकि उस चुनाव में रिजल्ट आने पर जबकि उस चुनाव के रिजल्ट आने पर बीएसपी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी थी। इसलिए वर्तमान के इस प्री पोल सर्वे को भी पूर्णतः हवा हवाई, शरारतपूर्ण व भ्रामक करने वाला ही कहा जाए तो ये कतई भी उचित नहीं होगा, ये कतई भी अनुचित अर्थात गलत नहीं होगा।
तो इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जो मेहमान है वो जुड़ चुके हैं। सबसे पहले उनसे आपको रूबरू कराता हूं और फिर इस डिबेट को शुरू करता हूं। देशबंधु दीक्षित जी हमारे साथ बीजेपी से जुड़े हुए हैं, इमरान लतीफ़ हमारे साथ आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए हैं, शहबाज अली हमारे साथ कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, शरीफ हाशमी साहब हमारे साथ समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं और राजनीतिक विश्लेषक के रूप में हमारे साथ मनीष शुक्ला जी जुड़े हुए हैं। आप सभी मेहमानों का आज की डिबेट में बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले दीक्षित जी, मैं आपके पास आना चाहूँगा। ये आप लोगों की तरफ से सर्वे चलवाया जा रहा है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आप लोगों की तरफ से मैंने इसलिए कहा क्योंकि विपक्षी दलों की तरफ से कहा जा रहा है कि आप लोगों की तरफ से ये जो सर्वे चलवाया जा रहा है इसमें एक तरफा नतीजा क्यों दिखाया जा रहा है? क्यों आप लोगों ने सारी चीज़ों को सेट कर रखा है? क्यों आप लोग अपने नतीजे को ही जनता के सामने पेश कर रहे हैं? ऐसा अखिलेश यादव भी कह रहे हैं, ऐसा बसपा सुप्रीमो भी कह रही हैं। आपको लगता है कि इन चीज़ों से आप उत्तर प्रदेश के चुनाव पर इफेक्ट डाल देंगे?
नहीं नितिन जी, जैसा आपने मुद्दा छेड़ा, आज का मुद्दा बहुत ही अच्छा आपके चैनल ने उठाया है। देखिए, जो आपने कहा, जो राजनीतिक सर्वे होते हैं, इनका एक तकनीकी पहलू होता है, इस पर मैं टिप्पणी नहीं करूंगा।
हम्म
लेकिन देखिए, राजनीतिक सर्वे में जो सैंपल साइज होता है उस पर लेकर सभी राजनीतिक पार्टियों की सहमति असहमति हो सकती है।
हम्म हम्म हम्म
अब जो विभिन्न चैनल सर्वे उठाते हैं उनका सैंपल साइज क्या है, किस कास्ट से उठाया है उन्होंने, किस अर्बन से है या रूरल से है, ऐसे तमाम फैक्टर्स होते हैं जिनके आधार पर एक अनुमान लगाया जाता है।
हम्म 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 हम्म
और अनुमान देखिए विभिन्न सूत्र होते हैं, वो अनुमान कभी प्रायः सही हो जाते हैं और प्रायः गलत हो जाते हैं।
हम्म नहीं, बीते 10 सालों में देखा जाए तो ज्यादातर गलती हुआ है।
लेकिन जैसा देखिए, बीते 10 साल जो आपने नितिन जी कहा गलत हुआ है, तो उसमें देखिए बीते 10 साल में हमारे देश की आबादी बहुत बढ़ी है।
हाँ। अच्छा।
जब जानते हैं अगर आपके पास ऑप्शन 3 हो तो आप 1/3 गलतियां हो सकती हैं, लेकिन जब ऑप्शन 1/10 अगर ऑप्शन हो तो गलतियां 1/10 होती हैं, तो प्रतिशत तुरंत हमारा घट जाता है।
हम्म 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 हम्म
तो जिस आबादी के हिसाब परिप्रेक्ष्य में सैंपल साइज जो लेते हैं, ये विभिन्न चैनल्स जो लेते हैं वो बहुत छोटा रहता है।
हम्म हम्म
इसके अलावा और भी फैक्टर्स हैं। और रही बात दूसरे प्रश्न का, मैं उत्तर देना चाहता हूं जो आप कहते हैं जब सर्वे किसी भी पार्टी के पक्ष में दिखाई देता है तो विपक्ष तुरंत आपत्ति दिखाता है।
हम्म हम्म। अच्छा।
अब यह तो परिणाम आने के बाद अनुकूल है या प्रतिकूल, इस पर मैं टिप्पणी नहीं करूंगा।
हम्म हम्म
अब रही बात आपने विपक्ष पार्टी की, तो अभी देखिए हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता श्री संबित पात्रा जी ने कहा कि जब 10 मार्च को परिणाम आएंगे और वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में रहेंगे, जैसा कि अधिकांश सर्वे, अब अधिकांश सर्वे दिखा रहे हैं, तो एक मोनोपोली या मानसिक रिदम भी बन जाता है और माहौल आप जानते हैं कि सभी एक तरफा पड़ जाता, थोड़ा सा तो असर होता है क्योंकि इस पर फैक्टर बाजारवाद का भी असर होता है।
हम्म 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 हम्म। अच्छा।
लेकिन सभी सर्वे अगर ज्यादातर सर्वे जीत की तरफ दिखा रहे हैं और कहीं यह सही हो गया, गलत हो गया तो कोई बात नहीं, सही होता है तो देखिए फिर हार का ठीकरा कहीं ना कहीं तो फोड़ना ही होता है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
हम परीक्षा में जब फेल होते हैं तो यह नहीं कहते हैं कि हमने तैयारी बहुत खराब की थी, ये कहते हैं कि पेपर बहुत कठिन आया था।
हम्म हम्म हम्म
तो वही चीज देखिएगा 10 मार्च को होगा, जब विपक्षी हारेंगे तो वो अपने कुंठा, अपनी हार का ठीकरा कहीं ना कहीं तो फोड़ना ही होता है।
हम्म हम्म।
तो वह चैनल्स पर और राजनीतिक सर्वे और नहीं बचता है अपितु तो ईवीएम पे फोड़ा जाता है।
ठीक है सर, ठीक है। शरीफ हाशमी साहब हमारे साथ सपा से जुड़े हुए हैं। शरीफ भाई, आप लोगों की तरफ से शिकायत की गई है चुनाव आयोग में, ये जो प्री पोल सर्वे दिखाया जा रहा है, चुनावी सर्वे दिखाया जा रहा है उसको लेकर के, लेकिन बीजेपी के नेता साफ तौर पर कह रहे हैं कि ये सर्वे नहीं, ये असली नतीजे हैं जो 10 मार्च को साफ तौर पर दिखाई देगा और उस दिन आप लोग सर्वे से लेकर के ईवीएम तक सब पर अपनी हार का ठीकरा फोड़ते हुए नजर आएंगे। सबसे पहली चीज, आप लोगों ने शिकायत क्यों की? आपको लगता है कि ये जो प्री पोल सर्वे दिखाया जा रहा है ये उत्तर प्रदेश के चुनाव पर इफेक्ट डाल सकता है, जनता पर इफेक्ट डाल सकता है? और दूसरी चीज, ये जो बीजेपी के नेता कह रहे हैं कि आप लोग आने वाले दिनों में ईवीएम को लेकर के भी सवाल खड़ा करेंगे कि हमारी हार का जो मेन कारण रहा है वो ईवीएम रहा है, इन बातों में कितनी सच्चाई है, कितना आप इस बात को सच मानते हैं?
देखिए नितिन जी, आपका सवाल सही है कि क्या इससे असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। सबसे पहले जो भी इनके दिखाए जा रहे हैं ओपिनियन पोल, वो इन्होंने, आपने देखा 5 साल बीते सरकार में अगर सबने, अगर जनता से लेकर पार्टियों ने आवाज़ उठाई है तो मीडिया पे उठाई है कि मीडिया कहीं ना कहीं इनके जो है गलत चीज़ों को छुपाती रही है और बाकी चीज़ों को उजागर करती रही है। आप ओपिनियन पोल किस बिहाफ पे दिखाते हैं? आप ओपिनियन पोल के साथ बीजेपी का एक कॉलम और फ्रेम बनाइए, उसमें दिखाइए इनका कौन सा विधायक किस क्षेत्र से भगाया गया, किस विधायक को किस गली में घुसने नहीं दिया गया, आप दिखाइए तब मैं जानूं ओपिनियन पोल आप लेके आए और जनता आपको मत दे रही है।
अच्छा,
आप तो अपना ओपिनियन पोल बनाइए, ये क्यों नहीं दिखाते कि आपके विधायक, आपके डिप्टी सीएम अपने ही क्षेत्र में नहीं घुस पाते हैं, उनको जनता वहीं से खदेड़ रही, किस आधार पर ओपिनियन पोल दिखाते हैं साहब? क्या आप दोनों चीज सामने दिखाइए, आईना सामने दिखना चाहिए ना भाई। जो चैनल्स हैं वो जनता के लिए आईना होते हैं कि उनको पात्रता होनी चाहिए कि वास्तव में जो 5 साल सरकार रही उसने क्या किया, 5 साल जो रही उसने जनता को क्या दिया, क्या जनता से लिया, क्या जनता के कष्ट हरे, क्या जनता को कष्ट दिया, यही तो देखना चाहती है। आप जैसे ही जाते हो, आपके विधायक, आपके मंत्री आप अपने क्षेत्र में घुसने को परेशान है, जनता लाठी लेकर बैठी हुई, किसान लाठी लेकर गलियों में बैठा हुआ कि हम बोर्ड लगा रखे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों को अंदर नहीं आने देंगे। किस आधार पर ओपिनियन पोल आप दिखा रहे हो कि दोबारा ये सरकार इनकी बन रही? तो अब मीडिया दूसरी तो दिखा रही है, आप नहीं दिखा रहे हो, दूसरे चैनल दिखा रहे हैं।
नहीं, मैं थोड़ी ना दिखा रहा हूँ,
तो कम से कम ये ध्यान रखा जाए ना कि जनता को भ्रमित ना किया जाए। आप ओपिनियन पोल के साथ साथ ये भी सच्चाई दिखाइए कि कौन आपके दरवाजे पे गिड़गिड़ा रहा था, किस महिला ने अपने सर मुड़वा दिया आपके पास।
नहीं तो ये बात तो देशबंधु जी भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं।
क्यों नहीं एक्सेप्ट करेंगे?
वो कह रहे हैं कि जो ओपिनियन पोल दिखाया जा रहा है वो जमीनी हकीकत है, सच्चाई है, निकाला गया है वहां से सब कुछ, पूरा रिजल्ट तब दिया।
तो ये भी तो जमीनी हकीकत है कि इनके डिप्टी सीएम को अपने विधानसभा क्षेत्र में रुकने नहीं दिया गया, वहां विरोध हुआ। मीडिया जान रही है इस बात को, नहीं जान रही है? क्या दिखा रही है उस ओपिनियन पोल के साथ? इनके कई विधायक अपने क्षेत्र में नहीं जा पाए, क्या दिखाया उस ओपिनियन पोल के साथ? ये भी तो दिखाना चाहिए कि 69,000 भर्तियों को लेकर कितनी महिलाएं मारी गई, कितने नौजवान साथी लाठी खाए, साथ में ये भी दिखाइए। कितना विरोध 5 साल में आपका जनता ने किया, साथ में ये भी दिखाइए।
अच्छा,
तब मैं जानूं कि ओपिनियन पोल और ये जो आईना है वो ये होना चाहिए। क्यों नहीं दिखाया जाता?
आप लोगों ने शिकायत क्यों की?
हमने शिकायत इसलिए की कि कुछ चैनल्स जो तथाकथित कह सकते हैं कि पेड चैनल्स हैं, खरीदे चैनल हैं, वो बार बार जनता को भ्रमित करने का कार्य ना करें।
हाँ, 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 अच्छा,
जनता को सच्चाई दिखाएं। मैं ये नहीं कहता कि आप एक पक्ष की बात करें, हमारी भी 5 साल सरकार रही
आप लोग हमेशा मीडिया से नाराज क्यों रहते हैं, मुझे नहीं समझ आ रहा।
सर, हम ही नाराज नहीं रहते, इस देश की जनता नाराज हो चुकी है।
इस शासनकाल में इस देश की जनता मीडिया से नाराज हो चुकी है।
हाँ। नहीं, इधर समाजवादी पार्टी कुछ ज्यादा नाराज है, अखिलेश जी भी नाराज दिखाई दे रहे हैं।
कहीं ना कहीं कुछ चैनलों ने नहीं, नाराजगी कोई नहीं है। कहने का तात्पर्य सीधा सा ये है कि जितने भी सच्चाई है आप उसको पूर्णता दिखाइए, चाहे मैं गलत करूं या दूसरा करे।
हम्म हम्म
आप दूसरे की जो है खामियां दिखाते हैं, उनकी खामियां क्यों छुपाते हैं?
हम्म
अगर उनके विधायक, उनके मंत्री अपने क्षेत्र में नहीं घुस पा रहे हैं तो उसको मीडिया कितना दिखाती है, कितना जोर शोर से उस बात पर सवाल करती है।
हम्म हम्म
इनका एक मंत्री एक मीडिया वाले का गला पकड़ कर कहता है कि हैसियत में रहो, दिखाया जाता है।
हम्म
उसको एक बार दिखाने के बाद बंद कर दिया, क्यों बंद कर दिया जाता है?
हम्म।
अगर दूसरी विपक्ष पार्टियां अगर जरा सी खामियां कर जाती है, सुबह से चैनल शुरू करता है, रात तक एक ही राग अलापता है। ऐसा क्यों?
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, मैं आता हूँ। इमरान लतीफ़ हमारे साथ जुड़े हैं आम आदमी पार्टी से। इमरान भाई, ये प्री पोल सर्वे दिखाया जा रहा है और विपक्षी पार्टियों में काफी नाराजगी है इसको लेकर के। वो कह रहे हैं कि ये जो प्री पोल सर्वे है दरअसल ये बिल्कुल बेबुनियाद है और उत्तर प्रदेश की जनता का जो मूड है वो कुछ और है और सर्वे कुछ और दिखाए जा रहे हैं, इससे जो चुनाव है उस पर इफेक्ट पड़ेगा। आम आदमी पार्टी का और आपका क्या स्टैंड है इस पर?
देखिए, मीडिया की जो विश्वसनीयता, जहां तक विश्वसनीयता का प्रश्न रहा है मीडिया की, तो जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र के अंदर आई है 2014 से, तब से लेकर निरंतर मीडिया की विश्वसनीयता का ग्राफ जनता के बीच में गिरता हुआ जा रहा है।
हम्म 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 हम्म।
जो मूल मुद्दे हैं, जो सरकार की विफलताएं रही हैं, जो सरकार की खामियां रही हैं,
नहीं, आप सबको इसमें नहीं ले सकते हैं।
उनको मैं मेन स्ट्रीम मीडिया की जो अधिकांश न्यूज चैनल्स हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ।
हाँ
अपवाद स्वरूप जो कुछ चैनल्स हैं मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपकी बात हरगिज नहीं कर रहा हूँ।
जी।
लेकिन तमाम जो मेन स्ट्रीम मीडिया के चैनल्स हैं जिसमें जिनकी संख्या मेरे ख्याल से 70% से ज्यादा होगी, मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि उन्होंने जनता से जुड़े हुए मूल मुद्दों के बजाय किसी एक नेता यानी नरेंद्र मोदी जी की जो है सिर्फ महिमा मंडन करने का काम पिछले 7 वर्षों के अंदर किया है।
हम्म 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 हम्म
जो कमियां रही हैं उनको दिखाने का काम नहीं किया है।
हम्म हम्म
मीडिया लोकतंत्र का चौथा स्तंभ होता है और उसकी जिम्मेदारी होती है लोकतंत्र की मजबूती के लिए काम करना।
हम्म हम्म
लेकिन हमने देखा पिछले 4-5 वर्षों में, 7 वर्षों में, 8 वर्षों में कि मीडिया ने अपनी जिम्मेदारी को सही तरीके से नहीं निभाया।
हम्म
आज यही कारण है कि इस तरह के जो ओपिनियन पोल्स आ रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, जहां जमीनी हकीकत आप मेरे फ्रेम में आप मुझे देख पा रहे होंगे, मैं आम आदमी पार्टी की तरफ से डुमरियागंज विधानसभा क्षेत्र से प्रत्याशी हूं।
हम्म
इस समय मैं जनसंपर्क के दरमियान ही हूं, जनता के बीच में हूं।
हम्म हम्म।
यहाँ पर देखा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी से लोगों की नाराजगी कितनी है विपक्ष और लेकिन ऐसे में आप देखेंगे, मैं गांव-गांव घूम रहा हूँ, गली-गली घूम रहा हूँ, हर जगह से लोग भाजपा से नाराज हैं।
अच्छा। हम्म
लेकिन जब एग्जिट पोल सामने आ, जो ओपिनियन पोल सामने आ रहा है, जो मीडिया दिखा रहा है उसमें कुछ और दिखा रहा है, तो निश्चित रूप से जनता भी भ्रमित हो रही है और जनता ऐसे न्यूज चैनल्स की विश्वसनीयता को लेकर सवाल खुद खड़े कर रही है।
आप लोग भी स्टैंड लेंगे क्या किसी तरह से इसको लेकर के?
नहीं, देखिए, हम अपना काम करने में विश्वास रखते हैं। हमने तो हमेशा से इस तरह के ओपिनियन पोल को झुटलाने का काम किया। हम तो इतिहास रचने वाले लोग हैं। हमने दिल्ली में 2013 में इतिहास रचा, हमने दिल्ली में 2015 में इतिहास रचा, हमने दिल्ली में 2020 में इतिहास रचा। अब हम पंजाब में इतिहास रचने जा रहे हैं, गोवा में इतिहास रचने जा रहे हैं, उत्तराखंड में इतिहास रचने जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर आप देखेंगे निश्चित रूप से बड़े बेहद चौंकाने वाले नतीजे आम आदमी पार्टी देने जा रही है। तो कुल मिला के हमने तो हमेशा अपने प्रदर्शन से इस तरह के ओपिनियन पोल को झुटलाने का काम किया है और एक नई तरह की इबारत खड़ी करने का काम किया। इस बार भी इस चुनाव में हम करने जा रहे हैं।
ठीक है सर।
हमारा फोकस है कि दिल्ली में जो हमने काम किए हैं उन कामों को गांव-गांव तक, जनता जनार्दन तक पहुंचाएं और उस दिल्ली मॉडल के आधार पर और आम आदमी पार्टी की जो नीतियां हैं और उत्तर प्रदेश में जो आम आदमी पार्टी जिन योजनाओं को लाने जा रही है सरकार बनने के बाद, उन सबको जनता के बीच में पहुंचाकर हम एक मजबूत उपस्थिति दर्ज कराने जा रहे हैं। हमको इन सब चीजों से न कभी फर्क पड़ा था, न कभी फर्क पड़ेगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। शहबाज अली हमारे साथ कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। शहबाज भाई, पहली चीज तो ये ओपिनियन पोल को लेकर काफी नाराजगी आप लोगों में भी देखी जा रही है। दूसरी चीज, कुछ विपक्षी दलों ने इसको लेकर के आवाज भी उठाई है, जिसमें समाजवादी पार्टी है, जिसमें बहुजन समाज पार्टी है। आप लोग की तरफ से अभी हालांकि कुछ ऐसा नहीं कहा गया है, लेकिन आपकी पार्टी इस पर किस तरह से स्टैंड लेती है? कि आपको लगता है ये जो ओपिनियन पोल दिखाए जा रहे हैं ये उत्तर प्रदेश के चुनाव पर इफेक्ट डालेंगे, या फिर जो ओपिनियन पोल दिखाए जा रहे हैं यही असली तस्वीर है?
धन्यवाद नितिन जी। मैं बात 2013 से शुरू करूंगा, जब 2014 में इलेक्शन होना था, हम तब से ओपिनियन पोल की लड़ाई लड़ रहे हैं।
जी।
तब हमने एक लंबी लड़ाई लड़ी थी, लेकिन किसी भी तरीके का रिजल्ट नहीं उतरा था। अब दूसरी बात, ओपिनियन पोल के द्वारा कहीं ना कहीं इलेक्शन कमीशन की स्वतंत्रता और मीडिया की निष्पक्षता पर सवाल उठता है। क्यों? 2014 के आने के बाद, खासकर मैं 2014 मेंशन कर रहा हूं, मोदी सरकार ने इंस्टीट्यूशन, जो इलेक्शन कमीशन भी है, कहीं ना कहीं जो हमारे भारत का मीडिया है वो भी एक इंस्टीट्यूशन है, उसको हाईजैक करने का काम शुरू कर दिया है। आपको मैं तस्वीर बताना चाहता हूं, बंगाल से शुरू कीजिए आप। बंगाल में क्या ओपिनियन पोल थे ये किसी से छुपा नहीं है। दिल्ली से शुरू करता हूं, मेरे भाई यहाँ पर आम आदमी पार्टी के सहयोगी भी बैठे हुए हैं कि दिल्ली में ओपिनियन पोल क्या थे और क्या रिजल्ट आए। बिहार के अंदर मैं बात करना चाहता हूं, तेजस्वी को ये कहां पर आंक रहे थे कि तेजस्वी वहां पर फाइट में ही नहीं है, लेकिन तेजस्वी ने पूरी तरीके से कड़ी टक्कर दी थी। अब मैं बात बताना चाहता हूं कि ओपिनियन पोल से कहीं ना कहीं धार्मिक उन्माद भी फैल रहा है। इसके लिए जो मीडिया है, जो चैनल है, मैं सब चैनल की बात नहीं कर रहा हूं, जो कुछ चैनल है जो आज काफी बड़े लेवल पर पहुंच चुके हैं मोदी सरकार की चटुआगिरी करने के बाद, उससे कहीं ना कहीं धार्मिक उन्माद बैठ रहा है। कैसे? एक अभी इनका मैं कुछ दिन पहले का ओपिनियन पोल देख रहा था, उसमें ये किस तरीके से ध्रुवीकरण कर रहे थे, मुस्लिम, हिंदू, जाट। इन्होंने जाटों का, जो हमारे जाट भाई हैं, उनका एक तरीके से धर्म ही अलग बना दिया। कुर्मी, कश्यप, काम्बोज। क्या ये एक तरीके की प्रजातंत्र में बैठकर मीडिया के द्वारा इलेक्शन में ओपिनियन पोल की तस्वीर दिखाई जा रही है या एक धर्म संसद पर बहस चल रही है? तो कहीं ना कहीं कांग्रेस का इस बार कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है कि ओपिनियन पोल पर हमारा क्या स्टैंड है। लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूं, हम 2013 से जब इंस्टीट्यूशन हाईजैक होना शुरू हो गए, तब से हम इसकी लड़ाई लड़ रहे हैं।
अच्छा।
तब से हम इसकी लड़ाई लड़ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो हमारे मीडिया बंधु हैं, कहीं ना कहीं जो टीवी चैनल्स हैं, उनको आगे आकर अपना स्टैंड लेना होगा। जो देश की एक रियलिटी है, जो देश का एक चरित्र है, जो एक देश की संविधान की ब्यूटी है, उसको दिखाना पड़ेगा। जैसे क्या मतलब बीजेपी जी
अच्छा, मैं ये पूछ रहा था, पहली चीज तो ये कि आपके हिसाब से ओपिनियन पोल उत्तर प्रदेश का क्या है इस समय का। दूसरी चीज, आज आपके एक बहुत सीनियर लीडर, बहुत पुराने साथी कांग्रेस के, उन्होंने अचानक से कांग्रेस छोड़ दी, ये कुछ बात हजम नहीं हुई, क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले आप लोगों ने उन्हें स्टार प्रचारक भी बनाया था, तो ये क्या मामला है?
बिल्कुल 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 नितिन जी, मैं एक बात साफ तौर पर बता देना चाहता हूं, अवसरवादी की कोई भी विचारधारा नहीं है।
हम्म हम्म
ये ऐसे लोग हैं जो विचारधारा से पड़े हैं।
हम्म
कल तक पूरी 32 साल कुशीनगर में रहकर इन्होंने बीजेपी को गालियां दी हैं, बीजेपी की विचारधारा को नकारा है एक रात में।
हम्म हम्म हम्म
आखिर कैसे एक रात में बीजेपी की विचारधारा इनके लिए राष्ट्रवादी विचारधारा बन गई है?
हम्म हम्म
ये अवसरवादी लोग हैं, हर जगह ऐसे लोग हो जाते हैं। और कहीं ना कहीं कांग्रेस का समर्थक होने के नाते, कार्यकर्ता होने के नाते हमसे भी एक चूक हुई है कि हम ऐसे अवसरवादी लोगों को पहचानने में भूल गए। ये अपने हित के लिए गए हैं, राष्ट्र हित के लिए नहीं गए।
हम्म
कुशीनगर में पडरौना सीट इन्हें बचानी है। कुशीनगर के अंदर इनका किला बिल्कुल ढह चुका है। ये आप अब कांग्रेस में थे तो जमीन थी, अब जनता जान चुकी है। और ऐसे दल बदलू नेता, ऐसे अवसरवादी नेता जो कि देश के बंदों के, देश के नहीं है, प्रजातंत्र के नहीं है, ये अपने हित के लिए है।
हम्म ठीक है सर, मैं आता हूँ आप।
और जहां तक ओपिनियन पोल की बात है तो कांग्रेस इसके लिए लंबे समय से लड़ाई लड़ती आ रही है।
हाँ ठीक है, मैं आता हूँ आपके पास। मनीष शुक्ला जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं राजनीतिक विश्लेषक के रूप में। मनीष सर, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आजकल ये ओपिनियन पोल को लेकर काफी मामला बाजार गर्म चल रहा है। विपक्षी दल कह रहे हैं कि ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, इसको तुरंत बंद कर देना चाहिए, चुनाव आयोग से शिकायत हो रही है।
जी
और मौजूदा सत्ता दल कह रहा है कि चलो ठीक है, उत्तर प्रदेश में ये जो दिखाया जा रहा है ये बढ़िया है, ये हमारे लिए बढ़िया है और यही असली तस्वीर भी है। आप इसको किस नजर से देखते हैं? दूसरी चीज, ये ओपिनियन पोल उत्तर प्रदेश के चुनाव पर, उत्तर प्रदेश की जनता पर कितना असर डालने वाला है? क्योंकि क्या इसको दिखाए जाने के बाद जनता के दिमाग में जो चल रहा है वो बदल सकता है?
या फिर इस पर वो फोकस करके उस जो ओपिनियन पोल दिखाया जा रहा है उसे सही करने में लग जाएगा?
जी नितिन जी, मैं अभी सभी को सुन रहा था, अपने सभी जो राजनीतिक दल के जो अपने प्रवक्ता हैं सबको मैंने सुना और सबने एक तरह से पूरी मीडिया पर ठीकरा फोड़ा कि मीडिया ने जो है वो सर्वे दिखाया और मीडिया जो है वो किसी पार्टी को जिता सकती है और किसी पार्टी को हरा सकती है।
हाँ जी। हम्म हम्म हम्म
तो मैं आपको बता दूं कि ये सर्वे जो है, ये सर्वे लगातार चले आ रहे हैं। पहला तो मेरा अपना मानना है कि ये सर्वे दिखाने नहीं चाहिए और मैं बसपा सुप्रीमो मायावती के विचार से पूरी सहमत हूं कि 6 महीने पहले इस तरह के सारे सर्वे पर रोक हो जानी चाहिए।
हम्म जी
ये स्पष्ट रूप से चुनाव आयोग को तय करना है कि क्या गाइडलाइन होनी चाहिए।
ठीक है सर।
लेकिन जो सर्वे आते हैं और सर्वे में जो दिखाया जाता है, तो आपको मैं बता दूं 2002 में ही स्पष्ट हो गया था कि 2004 में जो है सर्वे जब हो रहे थे, लगातार दिखाए जा रहे थे और कांग्रेस की सरकार बनाई जा रही थी, उस समय बीजेपी सत्ता में थी और कांग्रेस की सरकार बनी।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद 2007 में जब यूपी का सर्वे हुआ तो बीएसपी की सरकार बनी बिल्कुल अप्रत्याशित रूप से, जब यहाँ पर गठबंधन का दौर चल रहा था।
जी। हम्म
अखिलेश यादव 2012 में आए तो ये सर्वे में दिखाया गया। 2017 में बीजेपी की वोटबंदी के दौर था और कोई मानने को तैयार नहीं था कि बीजेपी की पूर्ण बहुमत की सरकार आएगी। अंदर खाने में था कि माहौल बहुत खराब है, लेकिन सर्वे दिखा रहे थे कि बीजेपी की सरकार आएगी और बीजेपी की सरकार 2017 में आई।
हम्म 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 हम्म
आप ये देखिए, सर्वे लगातार जो है वो दिखा रहे थे, सर्वे फेल हुए।
हम्म
मैं ये भी कहूंगा 90% सर्वे फेल हुए, लेकिन सर्वे एक सत्ता को लेकर स्पष्ट थे कि इसकी गवर्नमेंट बनानी, इसकी गवर्नमेंट गिरानी है।
हम्म हम्म।
तो सर्वे अपने आप में राजनीतिक रूप से कहीं ना कहीं मोटिवेटेड होते हैं, कहीं ना कहीं वो राजनीतिक रूप से प्रेरित होते हैं।
अच्छा, ये क्या न्यूज चैनल के हाथ में होता है क्या? क्या पत्रकारों के हाथ में होता है कि किसको मुख्यमंत्री बनाना है?
नहीं, न्यूज चैनल बिल्कुल नहीं होता है, बिल्कुल नहीं होता है।
हाँ।
अब आप जब पब्लिक जब जाएंगे, पब्लिक के फोरम में जाएंगे, पब्लिक से बात करेंगे, सर्वे का सैंपल क्या हो रहा है, कोई सैंपल हजारों में हो रहा है, कोई लाखों में।
हम्म
अब जी टीवी ने अभी सर्वे किया, वो बता रहे हैं लाखों में हो रहा है, तो इसका आधार क्या है?
हम्म
नवजोत सिंह सिद्धू जो कांग्रेस के सीएम के उम्मीदवार हैं वहां पर, मतलब उन्होंने चेहरा नहीं घोषित किया गया, लेकिन उन्होंने चेहरे की लड़ाई को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कम से कम 1 घंटे तक उन्होंने बताया कि जो अरविंद केजरीवाल का जो सर्वे चल रहा है कि सीएम कौन होगा फोन पे, उस सर्वे की धज्जियां उड़ा दी।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो ये निश्चित रूप से अपने तर्क हैं, अपने वितर्क हैं, हर राजनीतिक अपने आप को देखता है। अगर सर्वे उसके पक्ष में हुआ तो कहेगा बहुत अच्छा है, और अगर सर्वे विपक्ष में गया तो निश्चित रूप से सर्वे की आलोचना होगी।
हम्म। अच्छा।
लेकिन मीडिया आजकल एक आसान निशाना हो गया है कि आप मीडिया को टारगेट कर दें।
हम्म हम्म
मीडिया का काम यह है कि वो केवल दिखाता है कि क्या प्रोजेक्शन हो रहा है, उस पर आपकी राय क्या है, आपकी राय ये नहीं है।
हम्म हम्म
मीडिया का काम इतना है कि सामने लाना है।
हम्म
अब वो सच कैसा है सच प्रोजेक्ट में है, नैरेटिव क्या है, ये तय करना जनता का काम है। और मीडिया अपनी भूमिका बिल्कुल निश्चित रूप से, चाहे छोटा चैनल हो बड़ा चैनल हो अखबार हो, मीडिया अपना काम करता है और आपको विरोध करना भी चाहिए। अगर मीडिया कोई गलत काम कर रहा है, किसी राजनीतिक पक्ष के या सत्ता के पक्ष में बहुत ज्यादा वो कर रहा है, तो निश्चित रूप से उसका विरोध लाजमी है। लेकिन आप सर्वे को जो है, सर्वे को इस तरह से खारिज कैसे कर पाएंगे? अगर आपके पक्ष में होगा आप सर्वे खारिज कर देंगे, आप ये बताइए।
बिल्कुल सर,
सीधा सवाल है मेरा।
ठीक है सर, मैं आता हूँ। देशबंधु जी क्या कह रहे थे आप?
देखिए नितिन जी, मैं आपके चैनल पे भी बैठा हूँ और आपका भी चैनल एक विश्वसनीय चैनल है।
हम्म हम्म
पूरे उत्तर प्रदेश नहीं, समूचे हिंदुस्तान में prime TV के पत्रकार अब रात दिन मेहनत करके, देखिए जनता की नब्ज, जो इन्होंने अभी तीनों हमारे मित्रों ने कहा, लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है, तो आप भी जनता के बीच रोज रहते हैं और आप भी जनता की प्रश्नों को पूछते हैं और आपका हक है सरकार से भी पूछना, पक्ष से भी और विपक्ष से भी।
हम्म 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 हम्म। नहीं, मैं खुद जा जाके पूछ रहा हूँ गली मोहल्लों में।
और नितिन जी, आपका भी अपना अनुभव रहता है और आपका भी अपना अनुमान रहता है।
हाँ। हम्म
देखिए, मैं अपने तीनों मित्रों से पूछना चाहता हूं कि ये सर्वे अगर आपके पक्ष में रहता तो क्या आप इसका विरोध करते?
हम्म हम्म हम्म
नहीं, कदापि नहीं। और 10 मार्च को यदि रिजल्ट आपके जब प्रतिकूल आएगा तो आप ठीकरा कहीं ना कहीं तो फोड़ेंगे ही।
हम्म हम्म हम्म
और जो मित्र ने कहा कि चमचागिरी नरेंद्र मोदी, देखिए हमारी सरकार जब से आई है 2013 से, हमारे कांग्रेस के मित्र ने कहा, आप बताइए एक पत्रकार बंधु ने, आपने देखा होगा अभी विगत 72 घंटे पहले की घटना है कि पत्रकार ने प्रश्न किया इनकी माननीय राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी से कि मुख्यमंत्री का चेहरा कौन है, तो उन्होंने कहा कि आपको कौन चेहरा दिखाई देता है।
हम्म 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 हम्म
फिर दूसरे दिन फिर पत्रकार बंधु ने पूछा कि क्या आप उत्तर प्रदेश में चेहरा है, तो उन्होंने बोला मैंने गुस्से से बोल दिया।
हम्म हम्म।
तो इस नब्ज को, इतनी छोटी से छोटी चीज को
नहीं, कांग्रेस तो कह रही कि हम सपा को जरूरत पड़ेगी तो हम सपोर्ट कर देंगे।
देखिए, मीडिया बंधु भी जो चौथा स्तंभ है वो अपना कार्य कर रहा है। नितिन भाई, आप भी रहते हैं ग्राउंड रिपोर्ट पे, 90% मैंने कहा ना यह एक तकनीकी पहलू है।
हाँ।
कुछ बड़े चैनल जिनको इन्होंने अभी कहा चाटुकार है, आपका भी नितिन चैनल बहुत बड़ा चैनल है prime TV, एक सैंपल साइज होता है और देखिए एक फॉर्मुलेशंस होता है।
हम्म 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 हम्म।
अगर 10 सर्वे में हम कह रहे हैं 9, देखिए अनुमान होता है और अनुमान सही भी होता है और गलत भी होता है।
तो आपके तो अनुमान से ही इन लोगों को खलबली मच गई।
अब नहीं, अब नितिन जी अनुमान गलत होता है कि कुछ वोटर्स जो होते हैं, मैं आपको तकनीकी पहलू, वो साइलेंट वोटर होते हैं।
हम्म
ये आप भी पत्रकार, आप एक जिम्मेदार पत्रकार हैं, आपकी पत्रकारिता की विद्वता की प्रशंसा मैं करता हूं।
हम्म जी।
और आपने देखा होगा कि कुछ वोटर्स जो यंगस्टर्स वोटर हैं वो अपनी बात को कह देते हैं, स्क्रीन पे कह देते हैं, और कुछ चीजें आदमी भावनाओं के वशीभूत कह देता है। कुछ जो वरिष्ठ लोग हैं वो अपनी भावनाओं को मीडिया के सामने नहीं जागृत करते हैं, तो कुछ अनुमानता फेल हो सकते हैं। लेकिन यह बताइए, जब 10 मार्च को यह सारे सर्वे सत्य होंगे, तब मैं पूछना चाहता हूं विपक्षियों से कि वो इसका ठीकरा किस पे पूछते
कैसे मान लूं सत्य होंगे? ये लोग तो मान नहीं रहे ना कि सत्य होंगे, मैं कैसे मान लूं सत्य होंगे?
नहीं। आप
नहीं, ये शरीफ हाशमी है समाजवादी पार्टी से, ये कह रहे हैं कि आपके नेता विधायक जहां जा रहे हैं वहां से उनको जनता विरोध उनका कर रही है, ये चीज आप लोग नहीं बोल रहे हो, आप सर्वे सर्वे पे बोल रहे हैं।
देखिए नितिन जी, मैंने आपसे कहा ना, पत्रकार बंधु भी जो होते हैं वो नब्ज को पहचानते हैं।
सही।
अब उनका मैंने कहा आपका जो मुद्दा था कि राजनीतिक सर्वे होने चाहिए या नहीं, ये एक अनुमान है। और देखिए एक जिज्ञासा होती है, कोई भी आदमी जब परीक्षा देता है, एक एग्जाम देता है, तो उसकी क्यूरियसिटी रहती है कि क्या हो, ओपिनियन पोल होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, यह तो एक अलग डिबेट है, कर सकते हैं उस पर भी अपने विचार रख सकते हैं। लेकिन अगर सभी चौथे स्तंभ पर आप उंगली उठा दें या कह दें सभी मीडिया बिकाऊ है, तो इस बात से तो मैं असहमत हूं, इसका मैं प्रतिरोध करूंगा। सभी का सभी मीडिया बंधु तो बिकाऊ नहीं हो सकते हैं,
कुछ हैं,
कुछ है
कुछ हैं स्वीकारते हैं आप, कुछ हैं बिल्कुल, आपने कहा स्वीकारिए, कुछ हैं नहीं, आपने कहा सबको नहीं कह सकते, कुछ को कह सकते हैं।
हम नहीं कह सकते किसी की बात, हम किसी की बात, उनका अनुमान गलत हो।
हम भी कुछ की बात करते हैं, हम सबकी बात नहीं करते।
मैंने आपसे मित्र कहा था कि उनका सैंपल साइज गलत हो सकता है।
अरे देशबंधु जी स्वीकार कर लीजिए किसे खरीदा है आपने, पहले जिसको खरीदा उसके बारे में बता दीजिए जितने आपको जानकारी हो।
उनका सैंपल साइज क्या है, उनका सर्वे का आधार क्या है, उन्होंने किस एरिया में सर्वे किया, किस आयु वर्ग में सर्वे किया। देखिए राजनीतिक सर्वे के बहुत सारे पहलू हैं मेरे समाजवादी मित्र, मैं आपसे पहले कह रहा हूं, अगर टेक्निकल पॉइंट पे आ जाएंगे, किस आयु वर्ग का हुआ, कहाँ पे हुआ, रूरल था या अर्बन था, सुबह हुआ शाम को हुआ, इलेक्शन से कितने मंथ पहले हुआ, कितने मंथ बाद हुआ, बहुत सारे तकनीकी पहलू होते हैं। सभी सर्वे पे आप चैलेंज नहीं कर सकते। और आपने कहा मीडिया पे मैं उंगली नहीं उठाऊंगा, हाँ आप यह बताइए कि आप अपने हार की ठीकरे की जिम्मेदारी ईवीएम पे फोड़ेंगे। आपने अभी बात की पश्चिम बंगाल की, हम तो जब हारते हैं तो हम स्वीकार करते हैं, लेकिन पश्चिम बंगाल में भी हम पश्चिम
कहाँ स्वीकार रहे थे आप? चुनाव से पहले स्वीकार रहे थे, 2 मई दीदी गई, ये नारा चला आपका, स्वीकारा था आपने?
बंगाल देखिए नारे, हम विकास की बात करते हैं, नारे की बात नहीं करते हैं।
आप किस आधार पे कह रहे थे? आपने नारा दिया 2 मई दीदी गई, कहाँ स्वीकार रहे थे आप बताइए?
देखिए आप स्वीकार करते हैं,
हम तो जीत रहे हैं, हम तो ये कहते हैं, आप स्वीकारिए, आप हार रहे हैं।
आपने पहले से आखिरी तक जितने उम्मीदवार उतारे सब के सब आपराधिक गतिविधि के आप हार रहे हैं। देखिए हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता ने कह दिया 10 मार्च को जब आप बताइए 10 मार्च
आप अपने अब मौजूदा अपराधियों की लिस्ट निकालिए जिनको बड़े पदों पर बिठा रखा है। गृह मंत्री आप, राज्य गृह मंत्री आपका वो अपराधी, आपके कितने बड़े मंत्री अपराधी हैं, लिस्ट ले आइए।
को आप ये ठीकरा किसके ऊपर फोड़ेंगे? आप इस देश के जिम्मेदार पत्रकारों पे फोड़ेंगे, उनको चाटुकार कह के या ईवीएम की बात कह पाएंगे।
आपके अपराधी भरे हुए हैं, आपके अपराधी भरे हुए और बेशर्मी तो बात है कि कांड होता है फिर भी उससे पद नहीं लिया जाता है।
देखिए, 2017 में भी जनता जनार्दन बहुत समझदार है, 2019 में भी बहुत समझदार है, वो आपको इसका जवाब दे देगी।
अगर किसी दूसरी पार्टी का पिता या पुत्र कर जाए तो पूरी पार्टी अपराधी होती है। आपके यहाँ पुत्र करता है तो पिता अपराधी नहीं होता है, वो अलग हो जाता है। विपक्षियों में अगर परिवार का एक कुत्ता भी भौंक जाए तो पूरे विवाह पे आप चिल्ला देंगे।
नहीं,
आपके घर में आपका मंत्री का बेटा इतना बड़ा अपराध करता है, उस पर सिद्ध होता है, आप कौन सी कार्रवाई करते हैं अपने मंत्री पे?
जब आप हारेंगे तब
जवाब दीजिए। कुछ नहीं करते, जनता को सिर्फ बेवकूफ बनाते हैं। आप बताइए, आपके मंत्री के बेटे ने अपराध किया, आपकी जांच एजेंसियों ने उसको सिद्ध किया? मैं नहीं कह रहा हूं, आपकी जांच एजेंसी ने बताया कि उसने ये अपराध किया, उसके बाद आपने कौन सी कार्रवाई करी उसके पिता पे?
मित्र
क्योंकि वो जिम्मेदार हैं, उनको आप जिम्मेदार हैं कि उन पर कार्रवाई होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए।
इसका फैसला 10 तारीख को आ जाएगा। जब आप हार जाएंगे तब आप सोचिए कि ये ठीकरा हमारे जिम्मेदार पत्रकारों पे फोड़ेंगे या
तो चुनाव नहीं, वो लखीमपुर वाले मामले में कह रहे हैं।
देखिए, मैं जो कह रहा हूं उस पर बताइए।
गोदी मीडिया पे फोड़ेंगे या ईवीएम पे फोड़ेंगे।
मैं आपने अपराधियों की उंगली उठाई, मैं उस पर आपसे जवाब मांग रहा हूं।
इस उत्तर की तैयारी करिए,
मेरे यहां तो लिस्ट छोड़िए, आपके अपराधी मौजूद हैं, सत्ता में बने हुए
इस उत्तर की तैयारी करिए। 10
शहबाज अली आ रहा हूं मैं।
हैं, बड़े पदों पे बने हुए हैं।
तारीख को फिर इसी चैनल पर बैठेंगे, तब आप यह ठीकरा किस पर फोड़ेंगे।
ठीक है,
आप इस उत्तर की तैयारी करिएगा।
ईश्वर ने चाहा 10 तारीख को इसी चैनल पे बैठेंगे, मेरे बंधु मुझे बधाई देंगे, मैं अपने हाथों से इन्हें मिठाई खिलाऊंगा।
जब आप हार जाएंगे तब मैं पूछूंगा फिर पुनः आपसे कि अब किसका ठीकरा है, कि ये जिम्मेदार पत्रकार हैं कि इनके अनुमान गलत हैं कि गोदी मीडिया बिकाऊ है।
ठीक है, प्लीज, ठीक है, ठीक है। इमरान लतीफ कुछ कह रहे थे, जल्दी से अपनी बात पूरी कीजिए।
जी सर।
इमरान भाई, आवाज आ रही है आपको?
सर, जहां तक मेरे बीजेपी के जो बंधु हैं ये नहीं बोल रहे हैं उनका।
शहबाज मैं आ रहा हूं, शहबाज अली मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं आपके पास। हाँ इमरान भाई, आप कुछ कह रहे थे।
जी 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 सर, जी
देखिए, जिस तरीके से देशबंधु जी बात कर रहे हैं, शायद ये उत्तर प्रदेश की जो जमीनी हकीकत है उससे बिल्कुल अनजान है। या तो अनजान है या तो उनकी हालत उस शुतुरमुर्ग की तरह से है जिसने रेत के अंदर अपना सर छिपा लिया और उसे लगता है कि वो पूरी तरीके से अब सुरक्षित हो चुकी है। गांव-गांव से इनके लोग भगाए जा रहे हैं, गांव-गांव से इनके विधायक भगाए जा रहे हैं, इनके उप मुख्यमंत्री को भगाया जा रहा है, इनके मंत्रियों को भगाया जा रहा है। ये हालत शायद उत्तर प्रदेश के चुनावी इतिहास में हमने कभी नहीं देखा कि कोई पार्टी 5 साल तक सत्ता में रही हो और उसके
जी
मित्र, इसीलिए 30 साल से आप 30 साल से इसीलिए आप प्रदेश से बाहर रहे, 30 साल से,
बाद उसकी इस तरह से दुर्गति जनता के बीच में हो रही हो।
नहीं, आम आदमी पार्टी से है वो आम आदमी पार्टी से है।
और आपका कोई धरातल ही नहीं है।
मैं आम आदमी पार्टी के जहां तक धरातल की बात कर रहे हैं तो दिल्ली के अंदर इसी तरह की अहंकारी भाषा का इस्तेमाल आप लोग करते थे और पहले चुनाव में हमने आपको ऑटो में बैठाने का काम किया था, दूसरे चुनाव में हमने आपको इस लायक कर दिया कि आप एक कार में घूम सकते हैं पूरे दिल्ली के अंदर। तो ये हालत आपकी हुई थी दिल्ली के अंदर। तो आम आदमी पार्टी ने हमेशा अहंकारी पार्टियों को जवाब दिया है अपने अंदाज में, जनता के सहयोग से, जनता के बल से।
यूपी में कौन सी गाड़ी दे रहे हैं आप लोग? अच्छा
देखिए, यूपी में आम आदमी पार्टी के आने से बहुत सारा परिवर्तन आया है नितिन।
नहीं, आपने दिल्ली वाला बताया ना कि वो एक गाड़ी में घूम सकते हैं, तो यूपी का भी कुछ तैयार किया है क्या?
आप देखिए आज कब उत्तर प्रदेश में मैं बार बार ये बात कह रहा हूं कि उत्तर प्रदेश का चुनाव बेहद अप्रत्याशित होगा आम आदमी पार्टी के लिहाज से, जो उम्मीद नहीं की गई है।
हाँ।
जिस तरह से अभी तमाम तरह के ओपिनियन पोल हैं, तमाम तरह की बातें हो रही हैं, आम आदमी पार्टी जनता के बीच में पहुंच चुकी है।
हम्म
दिल्ली का जो काम अरविंद केजरीवाल का है, चाहे वो बिजली फ्री करने की बात हो, चाहे वो पानी फ्री करने की बात हो, चाहे वो स्कूलों को और अस्पतालों को हाईटेक बनाने की बात हो, चाहे वो महिलाओं की पेंशन की बात हो 1000 रुपये प्रति महीने, चाहे महिलाओं की बस यात्रा फ्री करने की बात हो, बुजुर्गों की पेंशन की बात हो, बुजुर्गों की तीर्थ यात्रा की बात हो, कुल मिला के जो दिल्ली का मॉडल है वो आज गांव-गांव में उत्तर प्रदेश के घर-घर तक पहुंच चुका है और लोग अरविंद केजरीवाल की सराहना कर रहे हैं, लोग अरविंद केजरीवाल की पार्टी की राह तक रहे हैं।
हम्म ठीक है। हम्म
तो ये एक ऐतिहासिक ये परिणाम आएंगे आम आदमी पार्टी के लिहाज से उत्तर प्रदेश के अंदर, जिसकी जमीन हमने तैयार कर दी है। फिर आप देखते जाइए, सभी 403 सीटों पर आम आदमी पार्टी पूरी दमदारी से चुनाव लड़ रही है। जनता का अभूतपूर्व सहयोग मिल रहा है, अद्भुत सहयोग मिल रहा है, जिसकी अपेक्षा हमने खुद नहीं की थी। इस तरीके से जनता आम आदमी पार्टी को लेकर जनता के बीच में दीवानगी।
ठीक है, ठीक है इमरान, मैं आता हूँ। हाँ शहबाज, बताइए क्या कह रहे थे?
सर, जिस तरीके से मेरे मित्र बीजेपी के अहंकारिता और एक तरीके से कॉन्फिडेंस, ओवर कॉन्फिडेंस से जिस तरीके से बात कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इन्हें भी एक बीजेपी के कार्यकर्ता होने के नाते क्लियर संदेश प्राप्त है कि मिस्टर देशबंधु जी, हमने देश के जो सारे इंस्टीट्यूशन हैं उस पर कब्जा कर रखा है, तो इसलिए हमारा आना कहीं ना कहीं
हम्म हम्म हम्म
10 तारीख को, 10 तारीख को, 10 तारीख को आपका जवाब मिल जाएगा।
निश्चिंत है। लेकिन 10 तारीख आप भी नोट कीजिए देशबंधु जी, आप नोट कीजिए देशबंधु जी, आप नोट कीजिए, आप गोवा भी हार रहे हैं, उत्तराखंड भी हार रहे हैं, पंजाब भी हार रहे हैं और उत्तर प्रदेश में भी आपका सुपड़ा साफ होगा।
आप मित्र परेशान क्यों हैं? आप आइएगा और आप भी इस चीज को नोट कर लीजिए कि उस दिन आप ठीकरा क्या फोड़ेंगे। आप इस प्रश्न का उत्तर नोट कर लीजिए कि आप उस दिन ठीकरा क्या फोड़ेंगे।
आप लिख के रख लीजिए।
आप मीडिया बंधु पर आरोप लगाएंगे या उनको बिकाऊ कह देंगे, उनको चमचा कह देंगे, या सारे ओपिनियन पोल को नकार देंगे, या ईवीएम पे ठीकरा फोड़ देंगे।
मैं मीडिया बंधु पे कोई आरोप नहीं लगा रहा हूं, लेकिन जनता जनार्दन है, आप सुनने की आदत डालिए पहले तो, एक्सेप्टेंस अपना ये एक्सेप्टेंस सुन लीजिए, पहले सुन लीजिए, इतने से मैं आपको मिर्ची लग गई, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
आप उस दिन उस प्रश्न का उत्तर तैयार रखिए। यह केवल कोई बात नहीं है। 10 मार्च, केवल 10 मार्च, ज्यादा दिन दूर नहीं है।
कहीं ना कहीं ये आपका ओवर कॉन्फिडेंस बोल रहा है। पंजाब भी हार रहा है, आप उत्तराखंड भी हार रहे हैं और कहीं ना कहीं गोवा और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में भी आपका सुपड़ा साफ होगा।
हम पांचों राज्यों में अपनी सरकार बनाएंगे।
आप इसको नोट कर रख लीजिए,
हम अपने विकास की बात करते हैं, न हम जातिवाद की बात करते हैं, न संप्रदायवाद की बात करते हैं।
ठीक है।
अब वो मुकाम चला गया, आपने बहुत बात किया है,
किस विकास की बात करते हैं? 3 दिन में बनाई
ये
जर्जर हालातों
सड़क उखड़ जाती है, कौन सा
जुमलाबाजी यहां नहीं चलेगी।
में आपने छोड़ दिया प्रदेश को।
विकास? 3 दिन में सड़क गायब, कौन सा विकास?
मोदी जी से ये जो लेसन लिया है आपने, ये जुमलाबाजी यहां पर बिल्कुल नहीं चलेगी।
किसानों की हत्या, ये विकास? नौजवानों पे लाठी, ये विकास? महिलाओं के सर मुड़वाए जाते हैं, ये विकास?
ये तथ्य और आंकड़ों पर तो बात करना ही नहीं जानते कि तथ्य और आंकड़े इस देश में क्या मायने रखते हैं इनके लिए।
कौन सा विकास? किस विकास की बात करते हैं? कौन सा विकास? 3 दिन में सड़क गायब, 69,000 भर्तियां नहीं मिलती,
सारे इंस्टीट्यूशन इन्होंने हाईजैक कर रखे हैं,
नाहिद हसन
नौजवानों पे लाठियां चलती हैं,
का विकास,
बिल्कुल धरातल पर जीरो हो चुके
किसानों पे गाड़ियां
आजम
हैं।
चढ़ती हैं।
खां का विकास, गायत्री प्रजापति का विकास, खनन घोटाला, रिवर फ्रंट घोटाला,
कौन सा विकास, किस विकास की बात करते हैं? विकास का नाम बताइए, कौन सा विकास जो बीजेपी से गायब है? कौन सा विकास, कौन सा ऐसा विकास?
कोयला घोटाला, रफाल घोटाला, जमीन से लेके
किसानों पे ट्रैक्टर चलाना, किसानों पे गाड़ी
सर इस तरीके से
आसमान तक आप
चढ़वाना,
डिबेट में अपनी बात नहीं रखी
लोगों ने बेच डाला। अब आप क्या
एनकाउंटर
जाती है, थोड़ा
बात
करवाना,
Please
सभ्य होना पड़ेगा आपको
बताएंगे?
please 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 please, ठीक है ठीक है ठीक है,
encounter करवाना, नौजवानों पे लाठी चलवाना, 69,000 भर्तियां नहीं करवाना, 3
सर,
शरीफ भाई प्लीज प्लीज प्लीज,
दिन में सड़क गायब होना, विकास कौन सा है?
लोक सेवा आयोग के
थोड़ा सभ्य हो जाइए
ठीक है ठीक है,
सदस्य को बर्बाद कर देना,
इस तरीके से।
देखिए पहले बोल लेने दीजिए, शहबाज अली को बोल लेने दीजिए, देशबंधु जी
यादवों को यादव का अड्डा बना देना, मुजफ्फरनगर दंगे
जी
ठीक है, देशबंधु जी, देशबंधु जी ठीक है ठीक है, मैं आ रहा हूं, जवाब लेने आऊंगा, मैं जवाब लेने।
करवा देना, वो सब आ जाएगा सामने। 10 मार्च का इंतजार करिए।
हाँ शहबाज अपनी बात पूरी कर लीजिए जल्दी से।
मेरे बंधु जो भी यहाँ पर बैठे हैं, ये कोई नुक्कड़ सभा नहीं रखी, ये सभी अपनी अपनी बात लेकिन अपने कायदे के साथ रखी।
हम्म
अब मैं क्या बात कर रहा था देशबंधु जी, आप ओवर कॉन्फिडेंस में हैं। 10 तारीख का आप इंतजार करिए, कहीं ना कहीं आपका ओवर कॉन्फिडेंस बोल रहा है कि किस तरीके से आपने एक मीडिया को हाईजैक कर लिया है।
हम्म
मीडिया को मैं गाली नहीं दे रहा हूं, कुछ मीडिया चैनल्स अच्छे हैं, कुछ रिपोर्टर अच्छे हैं, लेकिन आप धरातल पर जाइए और विश्व पटल पर जाइए, आप विश्व की कौन सी सूची में आते हैं, हम भारतीय मीडिया कौन सी सूची में आता है, आप यकीन मानिए आप 140वीं रैंक में नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
कहीं ना कहीं ये सरकार की नीति है कि जो उसने एक चौथा लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है उसको हाईजैक कर रहा है।
हम्म
हमें तो बात करनी चाहिए बेरोजगारी पर, हमें तो बात करनी चाहिए स्वास्थ्य सुविधाओं पर, हमें तो बात करनी चाहिए जो हमारे देश का इंफ्रास्ट्रक्चर है।
हम्म हम्म
लेकिन आप बीजेपी वाले जिन्ना, पाकिस्तान, मुस्लिम, इससे आगे बढ़ेंगे नहीं।
हम्म
आप राम रहीम की जो मोहब्बत का पुल है ना मेरे दोस्त, उसको तोड़ने का काम कर रहे हैं, संविधान को तोड़ने का काम कर रहे हैं, देश को बर्बाद करने का काम कर रहे हैं।
हम्म
आप देखिए, आपको तो लगेगा क्योंकि आप जुमलेबाजी में, लफड़बाजी में विश्वास रखते हैं ना। मोदी जी के क्या नीति आयोग की रिपोर्ट देखिए ना, हम कहां पर खड़े हैं, स्वास्थ्य सुविधाओं में देखिए, अनएम्प्लॉयमेंट में देखिए, हेल्थ स्ट्रक्चर जो है हमारे देश का उसमें देखिए। और कहीं ना कहीं आप अगर रिपोर्ट्स पढ़ेंगे जो भारत सरकार के खुद के आंकड़े हैं, नीति आयोग, एनसीआरबी की रिपोर्ट देखिए, नेशनल क्राइम रिसर्च ब्यूरो की रिपोर्ट देखिए, तो उसमें महिलाओं के खिलाफ कितना अपराध बढ़ा है, तब आप यकीन मानेंगे कि आपकी जो निकम्मी सरकार है उसने देश को सिर्फ तोड़ने का काम किया है, देश में जोड़ने का कोई भी काम नहीं किया है।
ठीक है ठीक है शहबाज। इमरान भाई क्या कह रहे थे, जल्दी से बात पूरी कर लीजिए।
देखिए, अभी तमाम घोटालों का जिक्र कर रहे थे देशबंधु जी, और ये शायद भूल गए कि कोरोना के काल में किस तरीके से दलाली खाने का काम इनकी सरकार ने किया।
हम्म
ये भूल गए कि जिस मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के राम नाम पर ये हमेशा से राजनीति करने आए हैं, उनकी मंत्री में जो चंदा इकट्ठा किया था उसमें घोटाला करने का काम इन लोगों ने
सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस दी है, बिल्कुल।
हम्म
किया। ये भूल गए कि इनके मंत्री महेंद्र सिंह ने जल शक्ति मिशन में योजना में कितना बड़ा घोटाला करने का काम किया। ये भूल गए कि किस तरीके से इनके शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने, जो हमारे ही जिले से आते, हमारी बगल की विधानसभा क्षेत्र से, वो भी प्रत्याशी हैं इस बार, उन्होंने किस तरीके से कोरोना के समय में 9 करोड़ रुपए निकाल लिए, जब तो ना तो स्कूल चल रहे थे स्टेशनरी के नाम पर और खाने के नाम पर बच्चियों के। तो इस तरह के घोटाले इनके भी सरकार में सामने आए हैं, लेकिन इस पे इन्होंने आंखें मूंद करके रखी। आम आदमी पार्टी ने लगातार इनके इस घोटालों को उजागर करने का काम किया, उसके खिलाफ लड़ाई लड़ने का काम किया है और बदले में हमको मुकदमे मिले, हमको जेल मिली है। और आज यही सच्चाई हम जनता के बीच में लेकर जा रहे हैं। जनता अच्छे से इनको समझ रही है कि जो गंगा मोक्ष वाहिनी हुआ करती थी उसको इन्होंने शव वाहिनी में तब्दील कर दिया था कोरोना के समय में। इन्होंने ऑक्सीमीटर की खरीद में घोटाला किया, इन्होंने थर्मामीटर की खरीद में घोटाला किया, इन्होंने ऑक्सीजन की कमी से लोगों को तड़पा तड़पा कर उत्तर प्रदेश के अंदर मारा, इन्होंने दवाइयों की कमी से लोगों को मारा, इन्होंने अपनी अव्यवस्था से लोगों को मारा। आज किस मुंह से जनता के बीच में जाएंगे?
ठीक है, ठीक है इमरान भाई,
जिन लोगों ने कोरोना के समय में अपने परिवार को खोया है, अपने परिजनों को खोया है, वो आज इनको डंडा लेकर दौड़ा रहे हैं गांव गांव गली।
ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है, ठीक है,
जो लोग उस अव्यवस्था की वजह से इस दुनिया को छोड़ कर गए, उनके परिजन आज इनको खदेड़ रहे हैं। तो ये कहीं से नहीं आने वाले हैं, ये सिर्फ टीवी चैनल्स कुछ हैं जो इनको लाने का काम करते हैं।
ठीक है, प्लीज।
थोड़ी सी बात और नितिन, जब इन्होंने खुद स्वीकार किया था कि कुछ चैनल्स बिके हुए हैं, तो मैं अपने मित्र से पूछना चाहता हूं कि जरा उनका ही नाम बता दीजिए, कितने में खरीदा उन चैनल्स को जो उन्होंने खरीदे, जो खुद ये स्वीकार कर रहे हैं कि कुछ बिके हुए हैं, कुछ को इन्होंने खरीद लिया है।
नहीं, मैंने, आपने गलत कहा, मैंने ये शब्द ही नहीं इस्तेमाल किया, मैंने यह इस्तेमाल नहीं किया।
अरे हमारी तो खरीदने की हैसियत नहीं है, हम तो भिखारी से चंदा मांगकर चुनाव लड़ने वाले लोग हैं।
अरे भाई आप लोग इस मेरी डिबेट को चैनल की मंडी मत बनाइए, किसी को खरीदिए बेचिए नहीं भाई आप लोग। शरीफ हाशमी क्या कह रहे थे आप?
नहीं, मंडी तो इन्होंने बना रखा है सर, 2013 से इन्होंने मंडी बना दिया है न्यूज चैनल्स को।
मैं कह रहा नितिन जी, मेरा ये कहना है ये किस विकास की बात करते हैं, कौन सा ऐसा विकास, कौन सा विकास इन्होंने प्रदेश को ठगने के अलावा कोई काम नहीं किया, चाहे वो कोरोना काल हो, चाहे वो स्वास्थ्य के मामले में हो, चाहे वो शिक्षा के मामले में हो, और चाहे वो किसानों को बर्बाद करने के मामले में हो।
हाँ जल्दी से जल्दी से शरीफ भाई, फिर देशबंधु जी के पास, फिर मनीष जी के पास चलते हैं हम। हम्म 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 हम्म
इन्होंने यही विकास किया, सिर्फ जनता को परेशान किया है।
हम्म
उसका जवाब इनको चुनाव से पहले मिलने लगा है।
हम्म
इनके प्रत्याशी, इनके पूर्व मंत्री, पूर्व विधायक, मौजूदा विधायक मंत्री कह लीजिए, मैं पूर्व इसलिए लगा दूं, पूर्व हो चुके हैं, वो दरवाजे के अंदर नहीं जा पा रहे।
हम्म
आज उनकी इतनी हिम्मत नहीं हो रही है। और नितिन जी, मैंने आपसे एक बात कही थी आज से बहुत दिन पहले, मैं डिबेट पे बैठा था कि जब उत्तर प्रदेश का चुनाव आएगा, इनकी पूरी भारतीय जनता पार्टी दिल्ली से लेकर यूपी आ जाएगी।
हम्म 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 जी तो ये कह रहे हैं आपके पास दिल्ली में कोई है ही नहीं, इसलिए आप बुला नहीं सकते।
आज वो माहौल आपको दिखने लगा होगा। तो इनके पास अगर दिल्ली में, तो यूपी में इनके पास कोई नहीं, स्वीकार ले कि यूपी में इनके पास काम करने लायक कोई नहीं, इसलिए दिल्ली से बुलाते हैं।
हाँ हाँ
ये स्वीकारे, मैं तो स्वीकार हूं, दिल्ली में मेरे पास नहीं है, यूपी में इनके पास कोई काम करने लायक नहीं, इसलिए दिल्ली से बुला रहे हैं, स्वीकार ले, तो मैं इस बात को स्वीकार लूंगा।
हम्म ठीक है, ठीक है, देशबंधु जी जवाब दीजिए, फिर हम मनीष जी के पास चलेंगे।
नितिन जी देखिए, मैं एक ही शब्द कहूँगा, 2014 से जब से हमारी केंद्र में सरकार मिली है श्रद्धेय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में, तब से देखिए 137 करोड़ का भारतवर्ष जो है और 25 करोड़ की आबादी का देश, जनता जनार्दन, यही अंतिम फैसला होता है।
हम्म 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 हम्म
और जनता जनार्दन उत्तर प्रदेश की अब विकास के पथ पर चल चुकी है।
हम्म हम्म
मैं अपने तीनों मित्रों से कह दे रहा हूँ,
कौन सा विकास है आप मेंशन तो कर दीजिए।
10 तारीख मित्र इंतजार करिए।
विकास वही जो किसानों पे गाड़ी चढ़ी, विकास वही जो हत्या हुई, विकास वही।
विकास तो बताइए।
अरे मित्र, 2014 में हमने सरकार बनाई, 2017 में जनता जनार्दन ने हमें आशीर्वाद दिया, 2019 में भी जनता जनार्दन ने आशीर्वाद दिया, 2022 में भी चंद दिन बचे हैं, आप इंतजार करें मित्र, 10 मार्च को जब फैसले आएंगे तो सबको दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
70 साल की धूल चाटने के बाद सरकार बनाई थी, जनता परख रही। ये कॉन्फिडेंस सब कुछ खरीद लिया लग रहा है,
ये डरे हुए हैं, ये इसीलिए
देखिए
सब खरीदे बैठे
10 मार्च
देखिए
हो,
कह रहे हैं, ये डरे हुए हैं, ये डर चुके हैं, ये जान रहे हैं, ये जा रहे हैं सत्ता से।
देखिए, नहीं देखिए देखिए, जनता जनार्दन ही आशीर्वाद हमें मिलेगा।
सब खरीद लिया क्या?
यह 10 मार्च को नितिन जी यही शब्दों के साथ मैं विराम लेता हूं।
हाईजेक।
बंगाल भी यही कहे थे,
ठीक है, ठीक
10 मार्च को
इसलिए जन गए, इसलिए बोल रहे हैं
है, ठीक है, ठीक है,
सारे प्रश्नों के उत्तर मैं इसी डिबेट में फिर आऊंगा
पहले से, इसलिए यूपी में
ठीक
और मिठाई
कोई नारा नहीं होगा।
ठीक है।
खिलाकर फिर हम विजय श्री का उत्सव मनाएंगे।
अब हम चलेंगे, ठीक है, ठीक ठीक, मनीष जी के पास चलेंगे। मनीष जी, विपक्षी कह रहे हैं कि इस पॉलिटिकल सर्वे को बंद कर दिया जाए, लेकिन जहां तक मुझे पता चला है कि इस बार उत्तर प्रदेश के चुनाव के लिए वीकली सर्वे भी शुरू किया गया है। हफ्तेवार सर्वे करके हफ्ते हफ्ते का रिजल्ट दिखाया जा रहा है कि एक हफ्ते में कौन कितना आगे बढ़ा, एक हफ्ते में कौन कितना गिर गया। तो विपक्ष कह रहे हैं कि सर्वे ही बंद कर दो, और दूसरी तरफ ये वीकली सर्वे वाला मामला भी शुरू हो गया है। आपको क्या लगता है कि ये सर्वे इस समय होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, और ये कितना इफेक्ट डाल रहे हैं?
देखिए नितिन जी, ये तो बिल्कुल राशिफल की तरह है कि ये आपका भविष्य है।
हाँ, हफ्ते हफ्ते वाला वो भविष्य बता रहे हैं।
अब आप इसको अगर स्वीकार करते हैं तो ठीक है, नहीं स्वीकार करते हैं तो आपकी मर्जी है।
हाँ हाँ।
लेकिन मैं सर्वे की एक्यूरेसी पे बात करूंगा कि लगातार सर्वे जो है वो फेल हुए हैं, चाहे बिहार का चुनाव हो या उसके पहले लोकसभा का चुनाव हो या बंगाल का चुनाव हो, और उत्तर प्रदेश में भी जो सर्वेक्षण आए हैं, सत्ता किसी की भी बने, सत्ता के लिए अगर सर्वे ठीक हो रहा है ठीक हो रहा है, लेकिन एक्यूरेसी जो है, क्योंकि सैंपल साइज जो है वो हमेशा सवालों के घेरे में रहा है और इस तरह के सर्वे का कोई मायने नहीं रखता है।
हम्म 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 हम्म
जनता अपना मन बना लेती है और जनता वोट करती है मुद्दों के आधार पर, पिछली परफॉर्मेंस के आधार पर।
हम्म हम्म
तो जनता अब तय कर चुकी है, आप वीकली सर्वे करें, चाहे वनडे सर्वे करें, चाहे T20 सर्वे करें, जनता तय कर चुकी है और जनता निश्चित रूप से अपने मन के मुताबिक ही वोट करेगी।
हम्म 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 हम्म
वो आपके सामने रिफ्लेक्ट भी नहीं करती है।
हम्म
जो ओरिजिनल वोटर होता है वो आपको बताता भी नहीं कि मैं किसको वोट करने जा रहा हूं।
हम्म
सबसे बड़ा तो सवाल यही है कि हमेशा सर्वे क्यों फेल होते हैं।
हम्म
जनता अपने मन की बात नहीं बताती है।
हम्म
आपने पूछा आप इसको वोट दे रहे हैं, हाँ हाँ भैया इसको वोट दे रहे हैं।
हम्म
आपने पूछा उसको वोट दे रहे हैं, हाँ हाँ उसको वोट दे रहे हैं। जनता पूरी तरह से जागरूक है और हर चुनाव में जागरूक रही है, तो उम्मीद है कि इस चुनाव में भी जागरूक रहेगी और सही मतदान करेगी।
हम्म।
मतदान करे, सही मतदान करे, जो भी है जनता जनार्दन रहे हमेशा, यही मेरी एक पत्रकार के रूप में कामना है और यही उम्मीद है।
तो बीजेपी तो इसी को रिजल्ट मान ले रही है, बीजेपी इसी को रिजल्ट मान ले रही है।
<laughs> अब ये रिजल्ट देखिए, बीजेपी नहीं रिजल्ट मान रही है।
हाँ,
आश्चर्य की बात यह है कि विपक्ष भी रिजल्ट मान रहा है, वरना आप सर्वे को खारिज कर दें सीधे सीधे, आप सर्वे को खारिज कर दें।
विपक्ष भी मान ले रहा है, सही बात है जी।
सर्वे को क्यों इतना अहम मुद्दा। आप ये बताइए, शिकायत किसने नहीं की? शिकायत भाजपा ने की, शिकायत अमित शाह ने की, शिकायत सपा ने की, शिकायत कांग्रेस ने की, शिकायत बसपा ने की। हर पार्टी ने सर्वे की शिकायत की है भाई साहब। कोई ऐसी पार्टी नहीं रही है जिसने सर्वे की शिकायत ना की हो।
ठीक है, आप सभी मेहमानों का इस डिबेट में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, इस प्रमुख मुद्दे पर चर्चा करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो उत्तर प्रदेश का चुनाव है और इस चुनाव में जिस तरह से लगातार ये जो ओपिनियन पोल, ये जो सर्वे दिखाए जा रहे हैं, ये जो प्री पोल सर्वे दिखाए जा रहे हैं, इस पर जो घमासान है वो बढ़ते जा रहा है। लगातार विपक्षी दलों की तरफ से इससे मुद्दा बना करके चुनाव आयोग में शिकायत की जा रही है कि भैया ये सर्वे उर्वे रुकवा दो, उत्तर प्रदेश की जनता कुछ और कह रही है, सर्वे कुछ और कह रहे हैं, क्योंकि उनको ये पता है कि शायद इस सर्वे से उत्तर प्रदेश की जो जनता है उसके दिमाग में जो चीजें चल रही हैं वो बदल सकती हैं और नतीजा भी बदल सकता है। ये कितना सच है ये तो मैं नहीं कह सकता हूं, लेकिन शायद हो भी सकता है कि ये सर्वे देखने के बाद जो व्यक्ति अपने घर से निकल रहा है वोट डालने के लिए किसी और को, वो किसी और को वोट डाल दे। ये कह पाना और ऐसा हो जाना ये गले के नीचे नहीं उतरता। लेकिन हाँ, ये ओपिनियन पोल कहीं ना कहीं थोड़ा माहौल बदलने का काम जरूर करते हैं। फिलहाल आप इन ओपिनियन पोल्स पर मत जाइएगा, अपने मुद्दे पर अडिग रहिएगा, अपने मुद्दे पर ही वोट दीजिएगा, क्योंकि उसी मुद्दे के आधार पर आप एक बेहतर सरकार चुन सकते हैं। आज की डिबेट में इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।